प्रश्न आठ का पहला, निम्नलिखित कथनों को समीकरण के रूप में लिखें। लक्ष्मी के पिता की आयु उनचास वर्ष है, उनकी आयु लड़की की आयु के तीन गुने से चार वर्ष अधिक है। लक्ष्मी की आयु को वाई वर्ष लीजिए। तो यहाँ पे कथन को समीकरण के रूप में लिखना है। तो कह रहा है लक्ष्मी के पिता की आयु, लक्ष्मी के पिता की आयु उनचास वर्ष है। कितना वर्ष है? उनचास। तो इधर उनचास लिख लेंगे, यहाँ पे बराबर का चिन्ह। उनकी आयु लड़की की आयु के तीन गुने से चार वर्ष अधिक है। देखिए जो लक्ष्मी के पिता की आयु जो है लड़की की आयु के तीन गुने से, यानी उनकी बेटी की आयु के तीन गुने से चार वर्ष अधिक है। तो लक्ष्मी की आयु को अगर हम बाई वर्ष मानते हैं, यहाँ पे दिया हुआ है कि लक्ष्मी की आयु को वाई वर्ष लीजिए, वाई वर्ष लेना है लक्ष्मी की आयु को। तो लड़की की आयु के तीन गुने से, यानी तीन से इसको गुना कर देंगे, तीन बाई हो जाएगा। तीन गुने से चार वर्ष अधिक है, यानी चार इसमें जोड़ देंगे, तो ये किसके बराबर होगा? उसके पिता की आयु के बराबर। तो लक्ष्मी के पिता की आयु उनचास वर्ष है और लक्ष्मी के पिता की आयु उनकी बेटी से तीन गुना से चार वर्ष अधिक है, यानी बेटी की आयु को अगर वाई वर्ष लेते हैं, लक्ष्मी की आयु को अगर वाई वर्ष लेते हैं तो तीन गुना कह रहा है, यानी तीन से गुना करेंगे तो तीन बाई हो जाएगा, और चार वर्ष अधिक है तो तीन बाई प्लस चार बराबर उनचास। ये हो गया समीकरण। इस कथन को इस तरह हम समीकरण के रूप में लिख लेंगे। अब अगर हम इसको हल कर दें तो लक्ष्मी और उसके पिता की आयु, यानी लक्ष्मी की आयु ज्ञात हो जाएगा, उसके पिता की आयु तो ज्ञात है उनचास वर्ष, तो इसको अगर हल कर देंगे तो बाई का मान आ जाएगा जो कि है लक्ष्मी की आयु। तो बस समीकरण के रूप में लिखना है, इसको हल नहीं करना है। तो ये इसका उत्तर हो गया तीन बाई प्लस चार। दूसरा, अध्यापिका बताती है कि उनकी कक्षा में एक विद्यार्थी द्वारा प्राप्त किए गए अधिकतम अंक प्राप्त किए गए न्यूनतम अंक का दुगना धन सात है। प्राप्त किए गए अधिकतम अंक सतासी है, न्यूनतम प्राप्त किए गए अंकों को एल लीजिए। तो यहाँ पे अधिकतम अंक कितना है? सतासी। तो यहाँ पे सतासी लिख लेते हैं सबसे पहले। अब इसको समझते हैं। तो अध्यापिका बताती है कि उनकी कक्षा में एक विद्यार्थी द्वारा प्राप्त किए गए अधिकतम अंक प्राप्त किए गए न्यूनतम अंक का दुगना धन सात है। देखिए, तो अगर न्यूनतम अंक को हम एल ले लें, एल मान लें, ठीक है, न्यूनतम अंक को एल कह रहा है लेने के लिए, न्यूनतम प्राप्त किए गए अंकों को एल लीजिए, तो एल ले लेंगे न्यूनतम अंक को। न्यूनतम अंक का दुगना, देखिए दुगना कह रहा है यानी दो से गुना करेंगे, दुगना मतलब दो से गुना करेंगे, तिगुना मतलब तीन से गुना करेंगे।
तीन गुना मतलब तीन से, या तिगुना मतलब तीन से, और दुगुना मतलब दो से, तो दो एल हो गया। तो न्यूनतम अंक का दुगुना धन सात है, यानी सात जोड़ देंगे, तो समीकरण क्या हो जाएगा, दो एल प्लस सात बराबर सतासी। ठीक है, इस तरह समीकरण हम बना लेंगे। अब प्रश्न नौ हल कर लेते हैं। एक दुकानदार दो प्रकार की पेटियों में आम बेचता है। ये पेटियां छोटी और बड़ी हैं। एक बड़ी पेटी में आठ छोटी पेटियों के बराबर आम और चार खुले आम आते हैं। प्रत्येक छोटी पेटी में आमों की संख्या बताने वाले एक समीकरण बनाइए। दिया हुआ है कि एक बड़ी पेटी में आमों की संख्या सौ है। तो हम सबसे पहले लिख लेंगे, माना कि माना कि छोटी छोटी पेटी में आमों छोटी पेटी में आमों की संख्या एक्स है। छोटी पेटी में आमों की संख्या एक्स है, हम ये मान लेंगे। क्यों मानेंगे? क्योंकि कह रहा है एक दुकानदार दो प्रकार की पेटियों में आम बेचता है। दुकानदार जो है दो प्रकार की पेटियों में आम बेचता है। ये पेटियां छोटी और बड़ी हैं, तो उसके पास जो पेटी है वो छोटी और बड़ी है। एक बड़ी पेटी में आठ छोटी पेटियों के बराबर आम और चार खुले आम आते हैं। तो बड़ी पेटी में आठ छोटी पेटियों के बराबर आम, तो देखिए तो इसका समीकरण क्या हो जाएगा, आठ एक्स प्लस चार बराबर, और बड़ी पेटी में आमों की संख्या कितना है, सौ है, तो यहाँ पे बराबर सौ लिखेंगे। देखिए फिर से इसको समझ लेते हैं। तो कह रहा है एक बड़ी पेटी में आठ छोटी पेटियों के बराबर आम, तो हम क्या माने हैं, छोटी पेटी में आमों की संख्या एक्स है, तो आठ पेटी में कह रहा है आठ छोटी पेटियों के बराबर आम, तो आठ एक्स हो जाएगा। ठीक है, और खुला आम चार है, यानी आठ एक्स प्लस चार को जोड़ देंगे तो बड़ी पेटी में जो आमों की संख्या है उसके बराबर हो जाएगा। यानी बड़ी पेटी में आठ छोटी पेटी और चार खुला आम अटता है बड़ी पेटी में। ठीक है, तो आठ एक्स प्लस चार बराबर सौ लिख लेंगे यहाँ पे इसका समीकरण। प्रश्न दस, राजू के पिता की आयु राजू की आयु के तीन गुने से पाँच वर्ष अधिक है। राजू के पिता की आयु चौवालीस वर्ष है। राजू की आयु ज्ञात करने के लिए एक समीकरण बनाइए। तो लिखेंगे माना कि माना कि राजू माना कि राजू की आयु एक्स वर्ष है, माना कि राजू की आयु एक्स वर्ष है, ठीक है, हम राजू की आयु को एक्स वर्ष मान लेंगे। अब क्या कह रहा है यहाँ पे कि राजू के पिता की आयु राजू की आयु के तीन गुने से, देखिए उसके पिता की आयु कितना है, चौवालीस वर्ष, तो यहाँ पे चौवालीस लिख लेते हैं। अब कह रहा है उसके पिता की आयु राजू की आयु के तीन गुने से, तो राजू के आयु को एक्स वर्ष मान लिए हैं तो तीन एक्स हो जाएगा, तीन गुना कह रहा है, राजू की आयु को एक्स माने हैं तो तीन गुना यानी तीन एक्स। राजू के पिता की आयु राजू की आयु के तीन गुने से पाँच वर्ष अधिक है, यानी पाँच जोड़ देंगे, तीन गुना भी है और पाँच वर्ष ज़्यादा भी है, तो तीन एक्स प्लस पाँच बराबर चौवालीस हो जाएगा इसका समीकरण। अब इसको हल करेंगे तो एक्स का मान यानी राजू की आयु ज्ञात हो जाएगा। तो रा, राजू की आयु ज्ञात करने के लिए एक समीकरण बनाइए, तो ये हो गया इसका समीकरण तीन एक्स प्लस पाँच बराबर चौवालीस, इसका उत्तर। तो इस तरह से प्रश्न दस हल करेंगे।